जय हिंद दोस्तों, सैनिक समाचारों में आपका हार्दिक स्वागत है। आज दो खबरें कवर करूंगा। सबसे पहले हेडलाइंस में बात करूंगा, यदि जवानों का पैसा कटता है तो अब वो कटेगा नहीं। यदि आपको ज्यादा भुगतान हुआ है वो आपकी गलती नहीं है, यदि वो पैसा आपको रिकवर किया जाता है उसके ऊपर एक एडवाइजरी निकली, इसके बारे में बात करूंगा। दूसरा, मिलिट्री सर्विस पे देने वालों को ये जो भीषण हादसा हुआ ये जवाब दे रहा है, आखिर जवानों की जिंदगी को कितना है खतरा और कितने हुए शहीद, बात करूंगा। सबसे पहले मैं इस एडवाइजरी की बात करूंगा जो सरकार के वित्त मंत्रालय और डिपार्टमेंट ऑफ जो एक्सपेंडिचर है उसकी तरफ से लेटर निकला है 1 जून 2023 को, जिसका सब्जेक्ट है कि सरकारी कर्मचारियों को किए गए अतिरिक्त भुगतान की वसूली में छूट, मंत्रालय और विभागों के लिए सामान्य निर्देश। जैसा कि ये हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है कि जैसा कि हम retirement जाते हैं और retirement के दिन आपको फाइनल एफएसए मिलता है, उसमें बहुत सारे पैसे काट लिए जाते हैं और जैसे कि बोलते हैं कि पीओआर ने ये पैसा काटा, उनके ऑडिट में आया। यदि बहुत लंबा पैसा आपको मिला है, क्लेम है या आपका कहीं भी पार्ट ऑडिट की वजह से मिला है, वो आपका पैसा एक झटके में 3-4 लाख नहीं कटेगा। उसके संदर्भ में एक न्यूनतम आदेश जारी किया गया और पुराने आदेशों का भी हवाला दिया गया है। आप ऑफिस मेमोरेंडम ये दोनों पढ़ सकते हैं और इसमें आप ये देख सकते हैं कि waiver of recovery of excess payment made है government servant central general instruction of ministries, यानी आपकी जो रिकवरी होती है एक्सेस पैसे की उसके बारे में बताया गया है। उन्होंने सीधा सीधा लिखा है, the undersigned is direct to refer DOPT instruction on the subject matter and to say the all ministry department are requested to adhere to the following instruction be refraining and proposal involving waiver recovery excess payment of this department. आप किसी के पैसे यदि काटते हैं तो उसके लिए मैं आपके हिदायतें आज जो जारी कर रहा हूं, आप उसको ध्यान में रखते हुए आपने अपना काम करना है। सीधा सीधा लिखा है, आप देख सकते हो। उसमें लिखा है कि सरकारी कर्मचारियों को अतिरिक्त भुगतान की वसूली की छूट से जुड़े सभी प्रस्तावों को प्रभावित व्यक्ति के प्रशासनिक मंत्रालय, विभाग और विचार के लिए आवश्यक रूप से भेजा जाए। मतलब यदि आप कोई पैसा काट रहे हो तो उससे पहले उसके संदर्भ डिपार्टमेंट को भेजिए और उससे पूछिए कि ये पैसा दिया क्यों गया। जब दिया है आपने एक्सिस अमाउंट हुआ, तब उसकी देखना है कि गलती किसकी है। फिर उसकी क्या लिखा है, मंत्रालय विभाग को ऐसे तत्वों की जांच करना आवश्यक है। आप बिना जांच के पैसा नहीं काट सकते। उसमें लिखा है कि डीएफपीआर के नियम 17 के संदर्भ में पहला उदाहरण और प्रमाणित किया जा सकता है कि मान लो नुकसान है सरकार का, लेकिन नियमों और प्रक्रियाओं में किसी दोष का खुलासा नहीं होता है। यदि आपकी जांच में इंडिविजुअल का दोष का खुलासा नहीं होता है तो वो पैसा नहीं काटा जाएगा। इसके अलावा यह प्रमाणित करना होगा कि यदि कोई बहुत बड़ा डिफॉल्ट, कोई फॉल्ट तो नहीं हुआ है, किसी की साजिश तो नहीं है। यदि उसको पैसा देने वाले की गलती है तो उसके ऊपर अनुशासनात्मक कार्रवाई की अनुशंसा की जा सकती है, लेकिन उसका पैसा नहीं काटा जाएगा। मामले को कालानुक्रम से विधिवत समझाते हेतु इस नोट में बताया गया है कि दो 2016 में एक ऑफिस मेमोरेंडम जारी किया गया था, उसमें पांच पॉइंट थे, उनको ध्यान में रखा जाए और उसके लिए ये मामला न्यायाधीन है, यानी मामला न्यायालय में पहुंचा था, एएफटी में पहुंचा था और सारा इसका वर्डिक्ट ये आया था, ये इंडिविजुअल की गलती नहीं है और इंडिविजुअल pension चला जाता है या pension जा रहा है, आपने उस संज्ञान में पिछले तीन चार साल वाला पैसा है वो आप नहीं काट सकते हो। और इस विभाग ने देखा कि गलत वेतन निर्धारण और संबंधित अधिकारियों द्वारा लंबे समय तक ध्यान नहीं दिया जाता है, मंत्रालय इस बारे में उचित औचित्य प्रस्तुत करता है। यह नियमित समीक्षा आंतरिक लेखा परीक्षा आदि के दौरान, मतलब इसमें यदि आपका मामला उस करंट में आपके संज्ञान में नहीं आता है तो आप इसको नहीं काट सकते हो, एक एडवाइजरी है। दूसरी बात करते हैं जवानों के साथ जो भीषण दुर्घटनाएं हो रही हैं, और बराबर आप समझ सकते हो कि आज से एक महीने बाद इक्वल मिलिट्री सर्विस को लेकर के भी एक वर्डिक्ट आना है माननीय हाई कोर्ट दिल्ली से। इसके लिए शायद ये बहुत सारा जवाब आपको मिल रहा है कि आप समझ सकते हो कि लद्दाख में तुर्तुक में एक गाड़ी जहां जवान पेट्रोलिंग के लिए जा रहे थे और गाड़ी खाई में गिर जाती है, आप समझ सकते हो कितनी गहरी खाई में गिर जा-, जाती है, उसमें कई जवान घायल हो गए और कईयों को चोट आई है और शहीद हुए हैं। आप देख सकते हो एक जवान जो शहीद है उसका पार्थिव शरीर उसके जिला कानपुर बसौर गांव में पहुंचता है और उसकी डेढ़ साल का बच्चा है, पत्नी है, बिलक बिलक की बुरा हाल है। आप समझ सकते हो कि लद्दाख से उसकी बॉडी गांव तक पहुंचाने में लगभग शुक्र और आज सोमवार है, यानी संडे को बॉडी पहुंचती है और उसका अंतिम संस्कार होता है और पूरा परिवार और प्रशासन सब देखता रहता है कि जवान की ज़्यादा से आठ, आठ, सात, आठ साल नौकरी है विनीत यादव करके, और उसके घर में किस तरह का मातम है। बात ये नहीं है, बात सैकड़ों इस तरह के इंसिडेंट होते हैं, भले ऑपरेशन का इंसिडेंट हो, यूनिट में ट्रेनिंग का इंसिडेंट हो, ड्यूटी फटीग का इंसिडेंट हो, और जवान के साथ चौबीस घंटे लाइफ में रिस्क है और हार्डशिप है और परेशानी है। फिर जब बात इक्वल मिलिट्री सर्विस पे की, की जाती है और यही सारे तथ्य, यही सारे कारण कोर्ट के सामने अब रख दिए, अब सरकार बैकफुट पे आखिर सरकार करेगी क्या? और कोर्ट के संज्ञान में ये मामले जा रहे हैं कि सबसे ज़्यादा नुकसान जवानों को होता है, सबसे ज़्यादा तकलीफ जवानों को है और जवानों की लाइफ को ज़्यादा आपने देखा होगा सेक्रीफाइस होते हैं, तो क्यों ना उन्हें बराबर मिलिट्री सर्विस पे दी जाए। आप इसके ऊपर जरूर अपना कमेंट्स करिए और शेयर करिए। धन्यवाद दोस्तों।